मोहिंज और दारोग के शुरुवाती सेक्वेंस में रितिक रोशन एक भीमकाय मगरमच्छ को मारते हैं यह सीन और मगरमच्छ निहायती नकली हैं इसके बाद यह नकलीपन पूरी फिल्म पर हावी हो जाता है आश्यर की बात है कि इस फिल्म से आशुतोष गुवारी कर और रितिक रोशन जैसे लोग जुड़े होए हैं और करोड रुपए खर्च कर एसी फिल्म बनाईगे हैं जिसका कोई और छोर ही नहीं है गाउ में रहने वाला सर्मन मोहिंजो दारो नामक शहर में जाता है चानी को वह दिल दे विटता है मोहिंजो पर माहम का आतंक है और मूंजा उसका बेटा है चानी की शादी मूंजा से तह है वर्षो पहले सर्मन के पिता की हत्या माहम ने की थी सर्मन ना केवल अपने पिता की हत्या गभदला लेता है बलकि चानी और गाउवालों को बचाता भी है इस घिसी पिटी कहानी को आशुतोर्ष गुवारी करने लिखा है मोहिंजोदारों की प्रस्ट भूमी में उन्होंने अपनी इस घडिया कहानी को चिपका दिया और सोचा कि दर्शकों को वे मोहिंजोदारों के सेट, कॉस्ट्यूम और भवेता में ऐसा उलजाएंगे कि कहानी वाली बात दर्शक भूल जाएंगे लेकिन घडिया कहानी के साथ स्क्रिन प्ले भी इतना उबाव है कि फिल्म से आप जुड़ नहीं पाते फिल्म की शुरुवात में मोहिंजोदारों को थोड़ी प्रमुकता दी है कैसे व्यापार होता था, कैसे लोग रहते थे, कैसे समय की गणना की जाती थी लेकिन धीरे धीरे मोहिंजोदारों और वर्षोव पुरानी सब्विता पीछे छोट जाती है और रुटिन कहानी हावी हो जाती है फिर कहानी में मोहंजोदारों है या नहीं कोई फर्क नहीं पड़ता रोमांस दिल को नहीं छूता विलेन के लिए नफरत नहीं पेदा होती और नहीं हीरो के लिए साहनुगुती इस्क्रिन प्ले दर्शकों को फिल्म से जोड़ने में असफन है आशुतोष के निर्देशन में कुछ भी उलेखनी नहीं है वे अपने प्रस्तूती करेंट से फिल्म को दिल्चस्प नहीं बना पाए जिस तरह से उन्होंने कहानी के बीच गानों को डाला है उससे फिल्म का बनावटीपन और बड़ा है बकर और जोकार से सर्मन का फाइटिंग सीन छोड़ दिया जाए तो फिल्म में कुछ भी देखने लायक नहीं है रितिक रोशन ने पुरी इमानदारी से कोशिश की है लेकिन उनके गद और मेहनत के साथ फिल्म की स्क्रिप्ट नयाय नहीं करती वे भी बेदम स्क्रिप्ट के ताले और सहाय नजर आये उनका लुक भी बेहत आधुनिक है जो आखों में खाटकता है पूचा हेगडे का अभिनाय ओसत दर्जे का है और वे बिल्कुल प्रभावित नहीं करती रितिक के साथ उनकी कैवेस्ट्री बिल्कुल नहीं जमी कवीर वेदी और अरुनोंगा सीह ने खलनाईगी के रंग दिखाये है संगीत ओसत दर्जे का है CGI इस तर से नीचे है फिल्म ना तो दर्शकों का मनो रंजन करती है और नहीं मोहिंजो दारों के बारे में उनके ग्यान को बढाती है इस फिल्म को मैं पाँच में से डेल स्टार देता हूँ